Hi guys, welcome to Wealth Dekho dot com. मेरा नाम है देव। सो गाइस, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं best SIP plan funds for the 2023। ऐसे प्लान्स बताने वाला हूं जिन्होंने पिछले 10 सालों के अंदर SIP अगर आप करते तो सबसे ज्यादा हाईएस्ट रिटर्न यहाँ पे निकाल के दिए हैं। सो गाइस, पहले हम लोग बात करते हैं कि हम लोगों ने इन म्यूचुअल फंड्स को यहाँ पे फिल्टर कैसे किया है। तो देखिए, हम लोगों ने सारी कैटेगरी यहाँ पे कंसिडर की है। जितनी भी कैटेगरीज होती है, जैसे लार्ज कैप म्यूचुअल फंड्स हो गया, मिड कैप हो गया, स्मॉल कैप हो गया, इंडेक्स फंड्स हो गए, बैलेंस फंड्स हो गए, ELS फंड्स हो गए, सेक्टोरियल थीमेटिक हो गए, कंजम्पशन वाले फंड हो गए, FMCG वाले फंड्स हो गए। तो इन सभी फंड्स को हमने कंसिडर करके ये देखा कि अगर कोई भी अगर 10 सालों के लिए उसके अंदर SIP करता तो सबसे ज़्यादा रिटर्न यहाँ पे कौन निकाल के देता। साथ में गाइस यहाँ पे बताना चाहूँगा कि कोई भी जो है 10 साल पहले कोई भी डायरेक्ट प्लान्स वगैरह अवेलेबल नहीं होते थे, क्योंकि डायरेक्ट प्लान्स जो है रिसेंटली 5 साल से इंट्रोड्यूस किए गए हैं। तो गाइस उसके पहले के जो भी प्लान्स थे, यानी कि जितने भी रेगुलर प्लान्स थे, उन्हीं को हम लोगों ने यहाँ पे सिंपली कंपेयर किया है। साथ में गाइस ये जितनी भी स्कीम है, हम लोगों ने ये भी यहाँ पे फिल्टर मारा है कि सारी जो स्कीम हम लोग चूज आउट कर रहे हैं वो कम से कम 20% का एनुअल जो है CAGR यहाँ पे जनरेट करके दे पाए। तो यहाँ पे जितनी भी स्कीम बताने वाला हूँ सबने 21 से लेकर तेईस तेईस परसेंट तक यहाँ पे रिटर्न जनरेट करके दिए है। और जब ये मैं वीडियो बना रहा हूँ मार्केट ऑलरेडी यहाँ पे क्रैश हो चुका है, तो उसके बाद में हम लोगों ने इसको कंसिडर किया है। और गाइस ये जो म्यूचुअल फंड्स मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है, ये वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पस के लिए यहाँ पे बना रहा हूँ। तो देखिए गाइस, अगर मैं सिंपली SIP की बात करता हूँ तो अगर आप मान लीजिए 20 साल की एज में अगर सिर्फ आप पांच हजार रुपए से शुरुआत करते हैं मंथली इन्वेस्टमेंट और 20% के CAGR पे के ऊपर अगर 20 सालों के लिए आप इन्वेस्ट करते हैं तो ऑलमोस्ट आपका जो मैच्योरिटी अमाउंट है वो एक करोड़ अट्ठावन लाख रुपए बन जाता है। और 20 साल के बाद में कंपाउंडिंग का इफेक्ट बहुत ही तगड़े तरीके से आपको दिखेगा। अगर आप केवल 25 साल तक भी निवेश करके रखते हैं तो ये 1 करोड़ का अमाउंट 4 करोड़ बन जाता है। और 25 से अगर 30 तक अगर आपने खींच दिया इसको तो ये आपके बन जाते हैं पूरे ऑलमोस्ट 10 करोड़ के पार। जी हाँ, तो गाइस यही कमाल होता है यहाँ पे SIP के अंदर कंपाउंडिंग का। इस, इस कैटेगरी के अंदर हमारे पास सबसे पहले नंबर पे जो म्यूचुअल फंड निकल के आता है वो है क्वांट का टैक्स प्लान। जी हाँ, तो देखिए ये एक ELS mutual fund है जिसके अंदर 3 सालों तक आपका पैसा ब्लॉक रहता है, आप निकाल नहीं सकते, लेकिन उसके साथ में आपको 80C के अंदर 1.5 लाख रुपए तक डिडक्शन भी मिलती है। तो इसके अंदर आप SIP करेंगे तो क्रिजल लैंगनेस को 5 स्टार की रेटिंग दे रखी है। फंड के साइज की बात करो तो 1327 करोड़ का फंड साइड है, यानी कि लिक्विडिटी इसके अंदर इनफ है। एक्सपेंस रेशियो जो है two point six six two percent का एक्सपेंस रेशियो है, जबकि कैटेगरी एवरेज जो है 2.01 है, तो स्लाइटली थोड़ा सा यहाँ पे आपको हायर मिलेगा। लेकिन गाइस अगर यहाँ पे मैं रिटर्न्स की बात करूं, SIP के रिटर्न्स की बात करूं, तो आप स्क्रीन के सामने यहाँ पे देख सकते हैं। अगर 10 साल के अंदर अगर आपने हजार हजार रुपए लगा के 1,20,000 रुपए भी यहाँ पे इन्वेस्ट किए होते 10 सालों के अंदर, तो उसकी वैल्यू आज 4 लाख रुपए हो चुकी होती और आपके जो एनुअल CAGR था वो ऑलमोस्ट 22% से भी ज्यादा आपको निकल के आता। इवन गाइस पिछले एक 2021 के अंदर भी इसकी क्रिजल ने जो है 5 स्टार की रेटिंग देखी दे रखी थी और इस साल भी हम लोगों ने जो पूरी ईएलएस कैटेगरी है तो आप रैंकिंग विद इन कैटेगरी भी दे सकते हैं। पिछले 10 सालों के अंदर ये हमेशा नंबर वन कैटेगरी के ऊपर रहा है। इवन अगर आप एक दो साल के अंदर भी देखेंगे तो हमेशा टॉप टेन से कभी भी ये बाहर नहीं गया है। अगर इसके मैं रिस्क और रेशियो की बात करूं पिछले तीन साल के बेसिस के ऊपर तो इसका बीटा पॉइंट नाइन वन का है, जबकि कैटेगरी एवरेज पॉइंट एट वन का है। लेकिन देखिए अगर आपको हाई वॉलेटिलिटी थोड़ी सी देखने को मिल रही है तो उसके अगेंस्ट में आपको जो है बेटर रिस्क एडजस्टेड रिटर्न्स भी देखने को मिल रहे हैं। यहाँ पे इसका शार्पन रेशियो, टेन्योर रेशियो और जेसन अल्फा तीनों आपको पॉजिटिव देखने को मिलता है। साथ में गाइस अगर मैं यहाँ पे कंपनीज की बात करूँ तो इसके अंदर सीमेंट कंपनी अंबुजा सीमेंट्स है, आईटीसी लिमिटेड होगा, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया हो गया, अडानी, रिलायंस, पतंजलि, एनटीपीसी हो गया, कोटक महिंद्रा बैंक हो गया, यानी कि जो बैंकिंग कंपनियां हैं, जो सीमेंट्स कंपनियां हैं और जो अडानी, मतलब इसके अंदर थोड़े से हाईली रिस्की स्टॉक्स भी है, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो क्वांट इस साल यहाँ पे जो है काफी अच्छे इसने रिटर्न निकाल के दिए इस एएमसी कंपनी ने। फिर भी गाइस यहाँ पे आपको लार्ज कैप जो सबसे ज्यादा देखने को मिलेगा, मिड कैप केवल दस परसेंट है और स्मॉल कैप भी ऑलमोस्ट उतना ही है। सेकंड नंबर पे गाइस हमारा जो म्यूचुअल फंड निकल के आता है वो है निप्पॉन इंडिया का स्मॉल कैप फंड। जी हाँ, तो इसका भी हम लोगों ने रेगुलर प्लान लिया है। इसका जो फंड साइज है वो तेईस हजार सात सौ पैंसठ करोड़ का है, काफी ज्यादा अमाउंट है और जो पूरी स्मॉल कैप की कैटेगरी है उसके अंदर बीस परसेंट अपने आप को कंट्रीब्यूट करता है। एक्सपेंस रेशियो की बात करूं तो वन पॉइंट एट थ्री परसेंट का एक्सपेंस रेशियो है। एसआईपी की गाइस अगर मैं रिटर्न्स की बात करूं तो दस साल के लिए अगर आप इन्वेस्ट करते तो आपका एक लाख बीस हजार रुपए ऑलमोस्ट वही चार लाख रुपए के आसपास बन चुका होता और आपका एनुअलाइज जो रिटर्न है वो बाईस परसेंट के समथिंग रहता है। इवन गाइस इसने जो है हर साल आप देख सकते हैं अपना जो कैटेगरी एवरेज है उसको हमेशा यहाँ पे बीट किया है। और अगर आप पिछले दस सालों की यहाँ पे रैंकिंग भी देखेंगे तो रैंकिंग विद इन द कैटेगरी भी आपको यहाँ पे फर्स्ट नंबर पे मिलने वाली है। इसके अलावा गाइस अगर मैं रिस्क रेशियोज की बात करूं तो यहाँ पे स्टैंडर्ड डिविएशन बीटा थोड़ा सा आपको हाई मिलेगा, लेकिन उसी के अगेंस्ट में आपको जो है बेसिकली जेएसएन अल्फा थर्टीन का देखने को मिल जाता है। तो जितना आप रिस्क उठा रहे हैं उसके अगेंस्ट में आपको रिटर्न्स भी देखने को मिलते हैं। इसके अलावा गाइस अगर मैं स्टॉक्स की यहाँ पे बात करूं तो यहाँ पे लार्ज कैप सेवन पॉइंट नाइन एट परसेंट है, मिड कैप सेवन पॉइंट सिक्स एट परसेंट है और स्मॉल कैप सिक्सटी फोर परसेंट है सबसे ज्यादा, क्योंकि ये स्मॉल कैप कैटेगरी का बेसिकली फंड है। तो इसके अंदर आप कंपनी देखेंगे ट्यूब इन्वेस्टमेंट है, बैंक ऑफ बड़ौदा है, एचडीएफसी है, केपीआईटी टेक्नोलॉजी है, तेजस नेटवर्क है, फाइन ऑर्गेनिक्स है। तीसरे गाइस अगर मैं फंड की बात करूं तो यहाँ पे भी अगेन हमारा स्मॉल कैप कैटेगरी का ही फंड आता है, क्योंकि इसने ही सबसे ज्यादा रिटर्न निकाल के दिए हैं। इसका नाम है simply SBI small cap fund और इसका भी ये रेगुलर प्लान है। तो फंड साइज की बात करूं तो गाइस पंद्रह हजार तीन सौ पैंतीस करोड़ का फंड साइज है। पूरी की पूरी जो इन्वेस्टमेंट की कैटेगरी स्मॉल कैप की उसका थर्टी वन परसेंट ये खुद अपने आप में कंट्रीब्यूट करता है। एक्सपेंस रेशियो जो है वन पॉइंट एट फाइव का है। गाइस यहाँ पे मैं एसआईपी के रिटर्न्स की यहाँ पे बात करूँ तो अगेन आपका एक लाख बीस हजार जो है three point nine seven lakh rupees बन चुका होता और ऑलमोस्ट इसने भी जो है ट्वेल्व ट्वेंटी टू परसेंट का यहाँ पे बेसिकली सीजीआर निकाल के दिया है। गाइस अगर आप कैटेगरी एवरेज और उसकी रैंकिंग विद इन द कैटेगरी भी देखेंगे तो आप देख सकते हैं हमेशा ये वन नंबर टू कैटेगरी पे रहा है, मतलब या तो फर्स्ट नंबर पे या सेकंड नंबर पे हमेशा अपनी कैटेगरी के अंदर रहा है, चाहे एक साल की बात हो, पांच साल की बात हो या फिर दस साल की बात हो। अगर गाइस मैं स्टॉक्स की बात करूँ तो इसके अंदर भी यहाँ पे स्मॉल कैप वाली जो कंपनीज होती है वो ज्यादा है, जैसे लेमन ट्री होटल, वेदांत फैशन हो गया, त्रिवेणी ट्यूब्स हो गया, फाइन ऑर्गेनिक्स हो गया। तो काफी सारी यहाँ पे स्मॉल कैप कंपनीज है, क्योंकि स्मॉल कैप कैटेगरी का बेसिकली म्यूचुअल फंड है। अगर गाइस यहाँ पे मैं रिस्क रेशियो की बात करूँ तो अगेन यहाँ पे बीटा जो है केवल पॉइंट सेवन सिक्स का है, लेकिन उसके अगेंस्ट में आपको सिक्स से भी ऊपर का यहाँ पे अल्फा देखने को मिल जाता है। फोर्थ नंबर पे गाइस हम लोगों ने म्यूचुअल फंड सेलेक्ट किया, वो है क्वांट का एक्टिव फंड। तो अगेन ये क्वांट एएमसी से रेगुलर बेसिकली म्यूचुअल फंड है। अगर गाइस क्रिसिल रैंक की बात करो तो फाइव स्टार की इसको भी रेटिंग मिली हुई है। फंड साइज की बात करो तो थ्री फोर सेवन नाइन करोड़ का इसके अंदर इन्वेस्टमेंट साइज है। पूरी इन्वेस्टमेंट जो कैटेगरी है नॉर्मली बेसिकली ये मल्टी कैप टाइप वाला फंड है, इसके अंदर फोर पॉइंट सेवन सिक्स परसेंट अपने आप में कंट्रीब्यूट करता है। एक्सपेंस रेशियो की बात करो तो टू पॉइंट सिक्स थ्री परसेंट का एक्सपेंस रेशियो है। अगर इस SIP रिटर्न्स की बात करो तो आप दस साल से यहाँ पे SIP करते हैं तो आपका जो एनुअलाइज रिटर्न है ऑलमोस्ट ट्वेंटी वन परसेंट के आसपास यहाँ पे निकल के आता है। इसके अलावा अगर मैं रिस्क रेशियो की यहाँ पे बात करूँ तो स्टैंडर्ड डिविएशन बीटा आपको हाई मिलने वाला है, लेकिन सिमिलरली उसके कंपेयर में आपको जेएसएल अल्फा काफी अच्छा देखने को मिल रहा है। तो जितना आप रिस्क उठा रहे हैं उसके अगेंस्ट में आपको रिटर्न्स भी दिख रहे हैं। पोर्टफोलियो की गाइस अगर मैं बात करूँ तो इसके अंदर आपको लार्ज कैप फोर्टी फाइव परसेंट मिलेगा, मिड कैप इलेवन परसेंट मिलेगा और स्मॉल कैप ट्वेंटी फाइव परसेंट मिलेगा। तीनों ही यहाँ पे कैप्स का बेसिकली कॉम्बिनेशन है क्योंकि ये एक मल्टी कैप फंड है, तो यहाँ पे इसका जो पोर्टफोलियो का स्ट्रक्चर है वो भी काफी अच्छा बना हुआ है। बस गाइस अगर आप पिछले दस सालों के अंदर इसकी रैंकिंग विद इन द कैटेगरी भी आप देखेंगे तो आप देख सकते हैं पिछले यहाँ पे जो है, अ, दस सालों के अंदर इसकी जो रैंकिंग विद इन द कैटेगरी है वो हमेशा या तो टॉप वन रही है या फिर टॉप फाइव के अंदर हमेशा इसको कंसिडर किया गया है। और गाइस इसने हमेशा अपने जो कैटेगरी एवरेज है उसको भी यहाँ पे बीट किया हुआ है। फिफ्थ नंबर पे गाइस हमारा जो म्यूचुअल फंड निकल के आता है वो अगेन यहाँ पे क्वांट का निकल के आता है, क्वांट का इंफ्रास्ट्रक्चर फंड। ये भी एक रेगुलर म्यूचुअल फंड है, पिछले दस साल इसको हो चुके हैं। फंड साइज की बात करूं तो आठ सौ सत्ताईस करोड़ का यहाँ पे फंड साइज है। एक्सपेंस रेशियो जो है टू पॉइंट थ्री नाइन परसेंट है। ये बेसिकली एक सेक्टर बेस, अ, जो है बेसिकली म्यूचुअल फंड है जो केवल जो इंफ्रास्ट्रक्चर वाली जो कंपनीज होती है उससे रिलेटेड जो कंपनीज होती है उसी के अंदर केवल इन्वेस्टमेंट करता है। अगर गाइस यहाँ पे मैं रिटर्न्स की बात करूँ तो यहाँ पे पिछले दस साल के अंदर अगर आप SIP करते हैं इसके अंदर हजार हजार रुपए की, तो आपका एनुअल जो सीएजीआर है वो ऑलमोस्ट यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट अबाउ निकल के आता है। वहीं पे गाइस इसकी अगर मैं रैंकिंग विद इन द कैटेगरी बात करूं तो गाइस इसमें थोड़ा सा फ्लक्चुएशन है क्योंकि जैसे हमने बताया ये केवल इंफ्रा बेस बेसिकली जो है सेक्टोरियल बेस्ड म्यूचुअल फंड है, तो केवल ये उन्हीं कंपनियों में निवेश करता है। तो जो सेक्टोरियल जो बेसिकली म्यूचुअल फंड्स होते हैं वो किसी साल रिटर्न देते हैं, किसी साल कम रिटर्न देते हैं, किसी साल बहुत ज्यादा रिटर्न निकाल के देते हैं। तो अगर आप पिछले दस सालों का एनालिसिस करेंगे तो ये टॉप फाइव कैटेगरी के अंदर अपना स्थान जो है बनाता आया हुआ है और अपना जो कैटेगरी एवरेज भी है उसको भी देखिए हमेशा इसने बीट किया है, उससे ज्यादा ही आपको रिटर्न निकाल के दिए हैं। गाइस यहाँ पे मैं रिस्क रेशियोज की बात करूँ तो बीटा काफी अच्छा यहाँ पे लो वॉलेटिलिटी का दिख रहा है, लेकिन उसके अगेंस्ट में आपको यहाँ पे जेएसएल अल्फा काफी अट्रैक्टिव है, यानी कि लो वॉलेटिलिटी के ऊपर आपको हाई रिटर्न देखने को मिल रहे हैं। अगर गाइस यहाँ पे मैं पोर्टफोलियो की बात करूँ तो सिक्सटी फाइव परसेंट यहाँ पे लार्ज कैप है, तो इलेवन परसेंट मिड कैप जो है, स्मॉल कैप नाइनटीन परसेंट है। तो कंपनीज अगर आप देखेंगे तो सारी इंफ्रा बेस्ड कंपनियां जैसे सीमेंट हो गया, फिर refineries, marketing, port, power equipments, banks हो गए, पावर वाली कंपनीज हो गई, कंस्ट्रक्शन वाली कंपनीज हो गई, टेलीकॉम वाली कंपनीज हो गई। तो जो भी यहाँ पे इंफ्रा रिलेटेड जो कंपनीज है जो पूरा इंडिया के अंदर योगदान देती है इंफ्रास्ट्रक्चर को, आ, सेक्टर के अंदर, तो वो सारी कंपनियां यहाँ पे बेसिकली शामिल है। यहाँ पे गाइस अगर मैं ओवरऑल यहाँ पे रिटर्न्स वगैरह को कंपेयर करना चाहूँ तो आप स्क्रीन के सामने देख सकते हैं क्वांटेक्स ने एक साल के अंदर सेवन परसेंट का रिटर्न जनरेट किया है, तीन साल में भी थर्टी सिक्स परसेंट से ज़्यादा का रिटर्न है, पाँच साल में भी ट्वेंटी वन परसेंट का सी ए जी आर है और दस साल में भी बीस परसेंट का सी ए जी आर है। सेकंड नंबर पे हम लोगों ने निप्पॉन इंडिया का स्मॉल कैप लिया था, इसने भी यहाँ पे पिछले एक साल के अंदर, तीन साल के अंदर, पाँच साल के अंदर, दस साल के अंदर काफ़ी यहाँ पे अच्छे रिटर्न्स जो है बेसिकली प्रोवाइड कर रखे हैं। और जितनी भी स्कीम ली हम लोगों ने, एस बी आई का स्मॉल कैप हो गया, क्वांट का एक्टिव फंड हो गया और क्वांट का इंफ्रास्ट्रक्चर फंड हो गया, सभी ने आप देख सकते हैं पिछले एक साल के अंदर यहाँ पे पॉजिटिव रिटर्न्स निकाल के दिए, जो कि नॉर्मली हमें इस साल ज़्यादा वॉलेटाइल दिखा निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स। और पिछले दस साल अगर पाँच साल का भी अगर आप कंपेयर करते हैं तो आपको काफी अच्छे यहाँ पे रिटर्न्स देखने को मिल जाते हैं। I hope you like this video, please subscribe channel. अगर आप लोगों के कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.